हेलो एवरीवन, अगर आपको बच्चों के लिए टिफ़िन बॉक्स बनाना हो या lunch बॉक्स तो ये रेसिपी सबसे परफेक्ट रेसिपी है क्योंकि बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम सामान में जो घर में होता है उससे बन जाता है और इसका फ्लेवर बड़े हो या बच्चे दोनों को बहुत पसंद आता है। सुबह सुबह की भाग दौड़ में ये रेसिपी बनाना जो है सबसे परफेक्ट रेसिपी होगी, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसके लिए हमने एक बाउल में थोड़ी सी प्याज, ककड़ी, थोड़ी सी धनिया पत्ती और हल्का सा नमक डालकर इनको आपस में मिला लेते हैं। क्योंकि ये बच्चों को ध्यान में रख के मैं बना रही हूँ, तो इसके जगह आपके बच्चों को जो भी सब्ज़ी पसंद है ना तो वो सभी सब्ज़ी उसमें ऐड कर सकते हैं। अब इनको मिला के आज आपस में अच्छे से मिला के साइड में रख लेंगे। अब इसको सैंडविच बनाने के लिए मैं ये दोनों नॉर्मल सैंडविच वाला ब्रेड यूज़ कर रही हूँ। इसके जगह आप जो है ब्राउन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें मैं ये रेड चिली सॉस यूज़ करूँगी, तो इसके जगह आप ना ग्रीन चटनी भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब ग्रीन चिली सॉस यूज़ कर सकते हैं, पिज़्ज़ा सॉस, sandwich वाला, नहीं तो शेजवान चटनी। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो धनिया पत्ती और हरी मिर्ची को अच्छे से पेस्ट बना के उसको भी अप्लाई कर सकते हैं। मतलब एक साइड हमको थोड़ा सा स्पाइसी चाहिए और दूसरे साइड हम इसमें टमाटो सॉस नहीं तो टमाटर केचप लगाएंगे। तो एक साइड स्पाइसी और दूसरी जगह थोड़ा सा मीठा, दोनों का कॉम्बिनेशन जो है सैंडविच में होगा, तभी सैंडविच जो है खाने में ज़्यादा अच्छा लगता है। अब इनको सॉस लगाने के बाद जो हमने सब्ज़ी काट के रखी हुई थी ना, तो उसको डालकर इसको चारों तरफ अच्छे से फैला लेते हैं। सब्जियों को जब अच्छे से फैला लेंगे तब इसमें जो है ऊपर से हल्का सा इसमें मैं चाट मसाला डाल देती हूँ और थोड़ा सा जो है ऑर्गेनो जो पिज़्ज़ा का ऊपर डालते हैं ना ऑर्गेनो, इससे क्या है फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास नहीं है ना तो इसको स्किप कर दीजिए, फिर भी टेस्ट ना अच्छा ही आएगा। अब ऑर्गेनो डालने के बाद ना इसके ऊपर एक चीज़ का जो स्लाइस होता है वो डाल लीजिए, नहीं तो जो नॉर्मल चीज़ ग्रेट करके डालते हैं रखते हैं ना अपन, उसको भी डाल कर डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर जो है दूसरा स्लाइस रख के उसको अच्छे से दबा लेंगे। अगर बड़े खा रहे हैं ना तो आप अपन ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन बच्चों को स्कूल में भेजना है तो इसीलिए इसको ऐसे अच्छे से दबाने के बाद गैस ऑन करके गैस के ऊपर हम एक पैन रख लेते हैं। पैन जब हल्का सा गर्म हो जाएगा तब इसमें हम बटर नहीं तो घी में ही इस ब्रेड को सेकिएगा, तभी इसका स्वाद अच्छा आएगा। तो मैं थोड़ा सा एक चम्मच घी ली हूँ। घी को चारों तरफ फैलाने के बाद इसके ऊपर हम ब्रेड के स्लाइस को रख देंगे और आँच को मीडियम या सिम में ही रख के इसको धीरे धीरे से सेकिएगा, तभी वो ज़्यादा क्रिस्पी रहेगा और बच्चे स्कूल जाने के बाद खाते तक भी ये अच्छे से क्रिस्पी बने रहेगा। इसीलिए सिम में रख के धीरे धीरे इसको दोनों साइड से अच्छे से सेकना है। और जब देख सकते हैं दोनों साइड अच्छे से सिक गया है तो गैस बंद करके उसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
और ये गरम गरम में ही इसको जो है हम चाकू से नहीं तो एक पिज़्ज़ा कटर की सहायता से इसको हम छोटे-छोटे चार हिस्सों में काट देते हैं ताकि उनको ईज़िली हाथों में लेके खाने में ईज़ी रहे। तो ऐसे हम इसको चार हिस्सों में काट देंगे। तो ईज़िली आप चाहे lunch बॉक्स या टिफ़िन बॉक्स या घर में कोई ब्रेकफास्ट बना रहे हैं ना, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही कम समय में और बहुत ही ईजी वे में बन जाती है और सभी को ये टेस्ट ऐसे नहीं, बच्चों को, बड़ों को भी बहुत पसंद आती है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो please subscribe my channel. Thank you.